हलो दोस्तो, आज है संडे और संडे को आती है हमारी Q&A की वीडियो जिसमें कि आपके कोश्चन होते हैं और मेरा आंसर होता है आपको एक एक डीटेल में सटीक जानकारी आपको मैं प्रोवाइड करता हूँ आपके Q&A वीडियो में क्योंकि आपकी जो question होते हैं बहुत ज़्यादा जरूरी question होते हैं जो कि आप एक week इंतजार करते हैं question करने के बाद कि उसका reply मुझे मिले तो मैं जब वीडियो बनाता हूँ तो पहले research करता हूँ आपके question पर फिर उस वीडियो को बनाता हूँ और आपके सामने लेकर आता अब मैं आपको एक-एक question का answer दे रहा हूँ जरूर आप इस वीडियो को last तक देखना क्योंकि इस वीडियो में कुछ last में information और आपको motivation करने के लिए एक और important जानकारी है तो सबसे पहले यहाँ पर मैं पहला question जो pick करता हूँ यस के ठाकुर का है सर इसमें manually computer से song add हो सकता है क्या जब आपके channel पर reused content आ जाता है या copyright claim आ जाता है तब आप सोचते हैं कि जो copyright claim ओला part है उस part को मैं trim कर दूँ YouTube studio में जाकर तो YouTube studio में जाकर trim कर देते हैं लेकिन वहाँ पर इन्होंने ये पूछा है कि क्या मैं अपने आप से कोई music add कर सकता हूँ क्या upload करने के बाद कि भय का भाई मेरा channel monetize नहीं हो रहा है और मेरे वीडियो में copyright claim है तो क्या channel monetize होगा या नहीं होगा देखे इस question का answer वेरी करता है मैं आपको बता रहा हूँ क्योंकि आपके question में आपका answer है जो copyright claim होता है copyright claim depends करता है कि आपकी किस video पर किस तरीके से आया है क्यो कि अगर आप आपने बिना अपनी आवाज यूच किये हुए कुछ भी अपना नफेस दिखाया ना आवाज आपने डाइरेक्ट दूसरे का कुछ music यूच कर लिया है जिसमें की claim आया है तो आपका channel monetize नहीं होगा next question है यहाँ पर रोहन सैनी ब्लॉग का sir मैं instagram पर वीडियो बना कर यूटूब पर upload करूँगा तो क्या channel monetize हो जाएगा देखें यूटूब पर अगर आपको upload करना है तो आप पहले यूटूब पर upload करिए instagram पर upload ना करें next question है अक्षय डॉग ब्लवर का sir जी अगर हम खुद की बनाई हुई वीडियो 10 से 15 बार डालें तो क्या reused content आएगा क्या यहां पर दोस्तों इन्हों ने यह पुछाए कि एक जैसी वीडियो को बार बार upload कर दें 10-15 बार तो क्या दिक्कत आएगी yes definitely दिक्कत आएगी और आपको बता दूँ कि जब आपका जैसे आपको बुखार है तो डॉक्टर ने एक दवा एक बार दिये ना तो एक बार आप खाऊगे दो बार खाऊगे तो आपका बुखार हट जाएगा आप उसे बार बार खाते रहोगे तो बुखार तो हटी होगे यूटूब उहाँ पर बता देगा कि ये वीडियो डुबलीकेट है आपने अल्रेडी अपलोड कर रखा है मत अपलोड करो तो आपको पहले ही बता देता हूं ऐसे काम आपको नहीं करना है जिससे कि आपके चैनल पर आगे चलकर दिक्कत आए और आपका चैनल डी मो जब आप दूसरे का आइडियो यूज कर रहे है तो उसमें अपनी वैलू क्या प्रोवाइड कर रहे है तो कोई प्रॉबलम नहीं होगा आपका चैनल मोनिटाइज हो जाएगा आइडियो आप यूज करो अगर बैग्राउंड म्यूजिक की बात कर रहे हो तो अलग है उसम करना चाहते हैं तो आज ही आपको बता देता हूं मत काम करिए कोई ज़रूरत नहीं है यूटूब पर मेहनत करने की आप कोई और काम कर लिजिए या फिर अगर आप मोनिटाइजेशन माइंड में नहीं ले रहे हैं आप सिर्फ और सिर्फ अपना ओडियंस बेस बनाना चा इस बात को ध्यान में रखना नेक्स्ट कोश्चन है आप नवीन सर्मा का ब्रदर चैनल मोनिटाइज का पता कैसे करें क्या क्या हिंट होते हैं इन्होंने इसलिए पूछा है कि दूसरे का चैनल पूछना चाहरे है कि मोनिटाइज अगर होता है तो हमें कैसे पता चलेगा पर क्या चीज़े होंगी जिससे कि हमें पता चलेगा तो सबसे पहले इसका भी मोनिटाइज होगा वहां जॉइन में बटन का ऑफ सना अगर अगर इनेबल कर रखा है तो जाहिर सी बात है अगर किसी का चैनल मोनिटाइज है तो सभी लोग चाते हैं ज्यादा से ज्यादा तो इसलिए join member on करके रखते हैं, दूसरा thanks एक option आता है, वीडियो के नीजे वो on होगा, तीसरा वीडियो पर add आएगी, starting में भी आएगी, last में भी आएगी, mid में भी आ सकती है, और अगर channel monetize नहीं है, तो rare chance होता है, कम add आती है, मतलब एक आ गई, दो आ गई, लेकिन timely नहीं आती है, जैसे जो channel monetize होते हैं, उस पर starting में भी आती है, ये ज़्यादा तरफ होता है, कि आती ही आती है, तो इस बात से आप अंदाजा लगा सकते हैं, कि channel monetize है, या नहीं है, और एक जानकारी बता क्योंकि साउधानी बहुत ज़्यादा जरूरी है, यहां पर lover boy टीटूल ने एक message किया, bro मैंने तुमको message किया है, reply क्यों नहीं देते हो, एक लड़के ने जो की नीचे message करता है, technical प्रसाद नाम इसका, अब reply मिलेगा, यहां करो message, हो जाएगा Instagram पर बात करो भाई, प्लीज और फिर यहां पर बात क्या तो आप reply नहीं करते हो, technical प्रसाद यहां बात करो भाई, देखो, कुछ लोग ऐसे होते हैं, जो YouTube पर नए नए होते हैं, आप लोगों में से बहुत से ऐसे लोग होंगे, जो YouTube पर अभी नए आए हैं, जिनको ज़्यादा knowledge नहीं है YouTube के बारे में मेरे नाम पर बहुत लोग fraud करते हैं, उसमें से एक ये भी हो सकता है, technical प्रसाद करके जो एक लड़का message बार-बार मेरे comment में जाकर करता है, आज जब Q&A वीडियो बनाने के लिए मैंने question पिक किया, तो वहां पर ये मुझे दिखा, ये एक ही जगा नहीं दिखा, तब मैंन हार्डली message किसी को करता हूं, तो यही कहता हूं कि आप Instagram पर मुझे message करो, DM करो, Instagram पर मैं Instagram की ID जो आप सामने देख रहे हैं, यही वाली मेरी ID है, इसी ID को मैं बताता हूं, अवेर रहने की जरूरत है, अवेर कैसे रह सकते हैं, कि जब भी आप से कोई ID password या फिर payment की बात करे प्रवाइड नहीं कर सकता हूं, इस बात का ध्यान रखना आप, ताकि आप safe and secure रहें, इस question है हार्दिक पठेल का, हार्दिक कुमार पठेल जी लिखते हैं, सर क्या मैं एक YouTube चैनल में दो लेंगोज का यूज कर सकता हूं, जैसे कि अलग अलग वीडियो में अलग अलग ले जी होगा कि ये वीडियो इस लेंगोज में है, और ये वीडियो इस लेंगोज में है, जैसे कि आप एक वीडियो हिंदी में और वही वीडियो को इंगलिस या मलियालम तमिल में करना चाते हैं, तो कर सकते हैं, बट आप लेंगोज चेंज कर देना, यहां पर जो मैंने एकावे में नहीं आना है खास तोर पर उनके जिनके चैनल पर एक भी वीडियो न सो हो आप इस लड़के के चैनल पर जा सकते हैं देख सकते हैं और किस kier से आप इस पर वीरीव करेंगें क्योंकि ये आपके साथ फ्रोंड करने के लिए पूरा-पूरा मूर बना चुका होगा तो इस बात को ध्यान में रखना बिना मेरे वीडियो कॉल किये हुए आप मेरे नाम पर किसी को पैसे किसी को ID पासवर्ड नहीं देना है क्योंकि माइडियर आपको बताओं आप कुछ भी करो मेरे नाम पर आपके साथ चीट ना हो यही मेरा मकसद है यहाँ पर दोस्तों इन्होंने मैसेच करके बोला है ब्रदर इतने वीडियो डिलीट करने से वाच त्याम तो कम हो गया तो मॉनिटाइज में प्राब्लम होगी कि नहीं देखो watch time तो कम होगा ही होगा जब reused content होगा reused content वाली वीडियो को ही डिलीट करवाया जाता है जिससे कि आपका watch time कम होगा जिससे कि आपका channel सही हो जाएगा आपका channel monetize होगा और आप पैसे भी कमा पाएंगे इस बात को ध्यान में रखने next question है यहाँ पर एक question मैंने और पिक किया है MS दिलदार का एक description हर वीडियो में यूज कर सकते हैं क्या description में कुछ चीजें आप हमेशा यूज कर सकते हो जैसे अपने social media का link जैसे आप disclaimer, copyright disclaimer और आप वहाँ पर hashtag एक आधे same यूज कर सकते हो लेकिन अगर आप सोचो कि सब keyword वीडियो किसी और topic पर keyword कोई और topic पर है यूज कर लूँ तो आपके channel पर misleading metadata आजाएगा जिसकी वज़ा से आपका channel demonetize हो जाएगा तो इस बात को ध्यान रखना कि वीडियो के बारे में आपको हर description में अलग अलग बातें लिखनी है यहाँ पर next question जो कि मैंने पिक किया है पिंक रोजी का हलो सर मेरा भी channel monetize problem हो रहा है मैं आपको ID बोल दूँगी सर आप चेक करोगे न देखो ID और password बिलकुल नहीं share करना है मुझे भी ना share करो मैं नहीं लेता हूँ क्योंकि मेरे पास इतना time नहीं होता है कि मैं आपके ID और password को लूँ और फिर आपके channel को चेक करूँ क्यों क्योंकि हमारे पास अल्रेडी पेड मेंबर होते हैं जिनके हम ID पासवर्ड हमें नीड होती है तो लेते हैं प्लस चैनल को monetize करते हैं राइट इस चीज को ध्यान में रखो और आपको बताओं आप अपने चैनल का लिंक ही देना क्योंकि मैं हमेशा चैनल के लिंक को ही मांगता हूँ ना कि कभी बोलता कि आप ID और पासवर्ड दीजिए इस बात को आप ध्यान में रखना तो यहां पर next question हमने पिक किया है एक ही sort video बार बार डालें तो fund मिलेगा क्या नहीं मिलेगा यहां पर मेरा answer है बिलकुल नहीं मिलेगा देखो एक ही चीज को बार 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 आप करोगे कैसे sort fund मिल ऐसा बिलकुल आप सोचना भी नहीं है अगर ऐसा होने लगे तो कोई भी जाए दूसरे का sort उठाए अपने sort पर डाले और उसका वाइरल हो जाए और उसे fund मिल जाएगा ऐसा नहीं है यूनीक चाहिए content आपको अलग ही चाहिए एक जैसा नहीं होना चाहिए जैसा कि दोस्त चैनल पर ज्यादा व्यूज नहीं आते हैं आप जाके च्क कर लेना लेकिन इनके चैनल पर व्यूज क्यों आये हैं मैं आपको बताता हूँ इनका चैनल मौनेटाइज हुआ और इन्हों ने हैस्टेग में मेरा नाम यूज किया प्लस अट दारेट लगा कर मेरे चैनल पर तो आप भी ये काम कर सकते हैं, आपके भी चैनल पर व्यूज जादा आएंगे, प्लस आपको एक information और देदूं कि इनका चैनल हमने paid membership में monetize कराया है, और आज के टाइम पर आप देख सकते हैं, नीचे इन्होंने comment की भी किया है, मेरे comment के नीचे thank you so much sir, आपकी वज़ा से possible और इनके चैनल पर आप देख सकते हैं, thanks वाला option भी open है, जिससे कि इनका चैनल पता चलता है, monetize भी हो गया है, और आपको बताओं, यहाँ पर आप देख सकते हैं, एक question मैंने नहीं pick किया है, एक doubt आपका clear किया है, जो यह सामने आपको picture दिख रही है, इस picture में उपर आप का logo दिख रहा है, और नीचे आप देख रहे है, thanks वाला option दिख रहा है, यानि कि अगर आप काइन मास्टर के logo के साथ में वीडियो अपलोड करते हैं, तब भी आपके चैनल पर कोई दिक्कत नहीं होगी, चैनल आपका monetize हो जाएगा, कोई problem नहीं आएगी, अब आपको motivation के हैं, per day monetize होते हैं, मैं अपने Instagram story पर पर दे कुछ न कुछ Instagram पर लगाता रहता हूँ, आज तक हमने 300 से ज्यादा चैनल monetize करा हैं, और सेम आप यहाँ पर देख सकते हैं, चार दिन पहले इस लड़के ने, जो कि Moon Games के नाम से इसका चैनल है, मुझे टैक किया था, और उस टा रहा हूँ, भड़ा सा बचके रहो, क्योंकि यह आपके चैनल पर नुकसान पहुचा सकता है, और जब आपके चैनल पर नुकसान हो जाएगा, तब आप कुछ नहीं कर पाएंगे, आपकी problem और ज्यादा बढ़ जाएगी, आपकी problem solve होने की बजाए, तो किसी पर भी भरोसा करने से पहले एक बार जरूर सोच लेना, और मेरे नाम पर अगर कोई बोलता है, तो वीडियो कॉल जरूर कर लेना, कोई भी process आगे बढ़ाना, तो दोस्तों इतने सारे question हमने pick किये थे, उमीद करता हूँ, आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी, वीडियो पसंद में अपने question जरूर पूछ लेना, जिससे कि मैं आपके reply कर दूँगा question का next Q&A वीडियो में, मिलता हूँ कल एक नई वीडियो में, तब तक के लिए stay tuned, thank you so much for join us.